बिसमिल्ला इप्राह्माली आज अब माइन क्लास की वायोजी में चेक्टर अपर 3 का लेक्चर 5 के डिस्क्रस करने जा रहे हैं आज करमारा टॉपिक है स्ट्रेटस ओफ वायरस का स्ट्रेटस क्या है वायरस का हुकाम क्या है वायरस के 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 वायरस क पहली स्टिक यह है कि वाइरस इस जब किसी गांदा के अंदर और सेल के अंदर होते हैं तब यह अपनी तादा में अदाफा करते हैं मतलब रेप्रोडूस करते हैं और reproduction जो है यह property living condition की property होती है तो यहां जो है तो virus इंप्रडूस करता है इस वजा से कह सकते हैं कि virus जो है यह living होते हैं अब जो है viruses non living क्यों है इस वज़ा से कहा जाता है जो viruses है जब यह जानदार की body के बाहिर होते हैं तब ये crystals की शकल में होते हैं और crystals का बनना crystals formation ये non living की property है crystals कहते है specific geometric shape अतलब कि कोई की shape जो है जो specific हो geometric हो उसके मखशूस angles हो ऐसी shape को crystals कहा जाता है जो crystals formation है ये non living की property है living की property नहीं है इसके रावा जो वाइरसिस नहीं को नौल नहीं को कहा जाता है उसकी वज़ाई है कि सैल पर मुस्तमिल नहीं होते हैं और हम जाते हैं कोई भी चीज जो सैल पर मुस्तमिल नहीं होते हम उनको जामदार नहीं कहते हैं अब यही बादा है कि वाइरस यसको किसी भी किंडम में स्ट कया जाता कि ये सेल्फ पर मुस्तमिल नहीं होते हैं, अब ने अभी डिसकस किया कि लेइं कोड़र्टी जो है वाइरस की वह है रिप्रडक्शन, दूसरा वाइरस के पास उसके पास अपना DNA मुझूद होता है, लगके अपना जैनेटिक मेर्टीड होता है, नुक्लिक एसेड को DNA भी हो सकता है, वो RNA भी हो सकता है, अब यह तो है कि वाइरस जो है लेइं, जो है जो किसे इंदर कैट्रिस्टिक्स कौन कौन सी है, और नो लेइं कौन कौन सी है, अब सवाल यह है कि जो वाइरस है, वाइरस अगर सेल्फ पर मुस्तमिल नहीं होते हैं, तो किस चीज़ पर मुस्त की निक्रिक इसराइए ञाहिए, चबकि जो प्रोटीन है। इसके बाहिben होती है। अब आ रहते हैं, वाइरसे जो हैं यह सेल पर मस्तविल नहीं होते हैं, जो के प्रोटीन और निप्लिक के सेल पर मस्तविल होते हैं, और कुछ पार्टीकल्स तो ऐसे हैं, जो के सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन पर मस्तविल होते हैं, और कुछ वाइरसे यह पुछ एसलिलर पा और ये औोो में जानों में उसलिफ विस्म की बिमारिया पहएं यह वायरस के तोगहली जो क्योंड है अब आजाते हैं नेक्स्त हमारा टॉपिक है वो है बाइनॉमियल नॉमन प्लेचर, के बाइनॉमियल नॉमन प्लेचर किसे कहते हैं यह method है of giving scientific name to each species, हर species को जो है एक मखसूस science-y नाम लेने का तरीका है उससे नॉमन प्लेचर कहा जाता है और यह जो है बाइनॉमियल नॉमन प्लेचर नाम लाता है बाइनॉमियल बाइनॉमियल नॉमियल में नेम्स और वर्ड्स कहा सकते हैं अतलब एसा तरीका है जिसमें साइट जो के जाता हूं तो species को जो science-y नाम दिया जाता है वो दो अल्वास पर डू वर्ड्स पर मुस्तमेर होता है इस वज़ा से इस मैठोड को बाइनॉमियल नॉमन प्लेचर कहा जाता है अब और गाते है कि जो वाइनॉमियल नॉमन प्लेचर कह सिस्टम है इसको किसमें इंत्रुड्यूस करवाया था। कि एक Swedish के Tuva Complex है उनका नाम है क unpleasant Hills को demo स्ट करत BACK और यह जो तरीका है बाइग मिएểm डोयां क्लिचर का आज बहुत रहा है driving ग्यूम कि छो मदा शुम्रत है वह भी आ है भी में मोदा के लिटाम से कहा है उसके बाद आते हैं Rose for documenting the scientific name अब Rose क्या है कि जब हम science नाम लिखते हैं तो लिखने के कुछ Rose है कुछ असूर है पहला असूर इसका जो है वो क्या है उसको देख लेते हैं scientific name जब भी लिखा जाए जब भी लिखा जाए इसको italics में लिखा जाए जब भी प्रिंट किया जाए इसको italics में किया जाए अगर band written में हैं तो bold करके लिखा जाए अतलब के marker लिखते हैं पर अगर marker इसमाल नहीं करते हैं आप pencil लिखते हैं तो उसको underline जरूर कीजिएगा इसके हैं पहला रोल इसका उसके दूसरा रोल है वो यह है कि scientific name की two words है इसके दो हिस्से होते हैं फरस्ट में टो फरस्ट नेम है वो जीनस को जाहिर करता है और जैनरिक नेम कहराता है जो second word है वो species के नेम को जाहिर करता है और जो जीनस का नेम है इसको हमेशा capital letter से स्टार्ट करते हैं और इसके साथ जो species का नेम है उसको हमेशा small letter से स्टार्ट करते हैं इसकी मिसाल में आप मुश्रूर देता हूँ कि suppose करते हैं यह एक नेम है जहां हूँ Ascretia coli, यह स्टिशिया रेम है इसके टू पार्ट है एक स्टिशिया का स्टिशिया रेम है इसकी तू पार्स है एक Ascretia, दुस्ता है, कुलाई, एसकी कि ज्यास नेम है जो कुलाई है यह स्टिशी लेम है Zenas Name को मेशा Capital Later से Start किया जाता है। तो Species Name को मेशा Small Letter से Start किया जाता है। इसका किसरा रूल है? तो यह है कि जब भी आप Scientific Name को लीखें First Guide लीखें सांइ्टिफिक नेम मुकंल लिखना चाहिये मुकंल लिखा जाया और अगर जो है बार बार यही scientific name बार बार आता है बार बार लिखने के दुरूरत करती है या फिर अलग अलग species हैं उनका genus से बार बार लिखने के दुरूरत करती है तो आप जो है genus name को generate name को आप appropriate कर सकते हैं जैसे as-cretia coli यह बन जाएगा e-coli इस तरह से स्वाव every day भी कर सकते हैं उसके बार पिर आ जाते हैं कि जो scientific name है why not in normal nature इसकी significance क्या है इसकी आहित क्या है बतलब ज़रूरत क्यों बढ़ी कि scientific name होने चाहिए तो यह जो है इसकी ज़रूरत कि इस वरह से बढ़ी क्योंकि जो common names है common names confusion pause करते हैं अब जो है common names क्या क्या confusion pause करते हैं और किन के लिए ये confusion pause करते हैं scientist के लिए क्योंकि scientist को problem होती है अब जिसका पिसकी पहली वज़ा है जो common names है confusion pause करते हैं वो यह है कि एक ही species के different names है विसाल के दौर बर मैं ओन्याती बाव करता हूँ अब प्यास इसको उर्दू में कहा जाता है paulian English में कहा जाता है गंडा वसल वसल जिसको कहा जाता है अब एक species के जो है different names है अगर suppose करते हैं अगर एक scientist जो है किसी एक मुलग से किसी दूसरे मुलग में जाता है और जागर अपने ही जुवान के अलवाज इसमार करता है तो उनको जो है वो नाम समझने नहीं आता जिस वज़ा से scientist को research करने में problems पेशाती हैं conclusions पेशाती हैं इस वज़ा से जो है और एवन के जो common names होती है ये value करते हैं country to country मुलग से मुलग मुक्तलिफ होते हैं और एवन के एक ही मुलग के अंदर मुक्तलिफ इलाकों में एक स्पीशिस के different names होते हैं इसकी पहरी वज़ा है इसकी जो दूसरी वज़ा है वो ये है कि एक ही बाद उकाद एक ही कौमत ने इसमार दो जाता है बहुत सारी स्पीशिस के इसार के दोपर कह दिया लाता है black bird अब जो black bird हैं तो बहुत सारे black birds हैं तुबलब के कुवा भी हो सकता है काला कुवा है इसके लावा उसरे जो है प्रावन भी है इसके तर मुझवदा रखसें इसके दर आरा जाते है तो फिर इस तरह से जो है एक ही जो common names है different species के लिए ये भी confusions कास करता है और इसकी जो तिसने ही जोस्की वज़ा है वो है common names have no scientific basis common names की कोई scientific base नहीं होती है इसकी में जारा पुजूरी आती है हम कहते हैं starfish, crayfish जो हम कहते हैं हाया अगर फिश कहा है अगर ये फिश नहीं होती है science के लिहाज साइटेपी में जो है जो फिश है fish is a vertebrate animal ये इक vertebrate animal जिसके पास human की हटी होती है with fins and gills जिसके fins होते हैं और इसके gills होते हैं, gills जिसके ज़रिये से ही है सांस लेते हैं इस तरह सुर है, तो common names है, common names in confusions की बज़ा सुर है, common names को हटाया जाता कर जो हटा कर बाइडामियर common culture के जरीए से जानदारों को species को साइंसी नाम दिया जाता है, ताकि जो साइंटिस्ट हैं उनके लिए ये तमाम confusions को दोर किया जाता है अब इसके लगा यहां जोने कुछ scientific name दिये गए हैं, कुछ common name दिये गए हैं निसाल को पर और यह है, इसका scientific name alien sepa इससे तरह से सी स्टार, इसको स्टार जो करते हैं common name है, इसका जो scientific name है Asperas from Banks अब कोई साइंटिस्ट जहां से मर्जीर आए, जहां मर्जीर आए, वहां पर जाकर common name दिये करता है वह जाकर scientific name दिये में दिये में दिये में, ताकि किसी किसम की confusion का सामना ना करते हैं और यह name है सिर्फ साइंटिस्ट की आपको इसकार करते हैं, यह आम जिंदगी में यह name इसकार नहीं होते हैं आज बायोडाइवरसिटी से मुतलिक जो हमारा topic है, वह है conservation of biodiversity पतलब जो biodiversity है, इसको conserve करना है, इसको बचाना बहुत जरूरी है क्योंकि यह देखा जा रहा है कि उस दहायों से species की तागा बहुत तेजी से कम हो रहे हैं अतलब जानदार मर रहे हैं, वो species आहिसा आहिसा पतम हो रहे हैं जो के बहुत ही गलत कह सकते हैं या बहुत ही बतरनाक सुर्देहा के तरफ हम जा रहे हैं क्योंकि जो जानदार की species है, वो आपस में किसी ना किसी तरीके से link करती है, आपस में relate करती है फूर्ड चेंड के जरी से, जब कोई जानदार फूर्ड चेंड से निकलना है, मतलब कि वो जानदार हो जाता है तो पूरी की पूरी फूर्ड चेंड को मतलब कह सकते हैं, पूरे एको सिस्टम पर उसके असराद होते हैं हो सकता है उसके असराफ से जहाय जाहिर ना हो लगर देर से ही उसके असराफ जोरूर जाहिर कोते हैं पिसार के तोज़़मेंगे आपको पिसार बेता हूं कि जो स्टार迪्ष है, सी स्टार Как है यह सबंदर में रहते हैं और Mysel's को खाते हैं मतलब गूंगे जो होते हैं सिप्वियां इनको खाए और अगर हम सुपोस करने फर्ष करने कि जो स्टी स्टार है समंदर के इसी हिस्से से हम इसको निकाल देते हैं पदम कर देते हैं तो वहां फिर क्या होता अब स्टी स्टार खाते क्या हैं मस्टर्स को खाते हैं सिप्विय से उनकी तादा में स्टेल्स की तादा में इजाबा हो जाएगा इस तरह से या ये उसका असर हoda है अब यहाँ पर जो है गोल टर्ट आम और पर सबाद होती है एक एक स्टिंग स्पीशीज हुज्टा है एक स्टिंग स्पीशीज कहा जाता है ऐसी स्पीशीज जिसका दुनिया में एक जामदार भी मौजूद नहीं है किसी एक स्टिंग स्पीशीज को एक स्टिंग स्पीशीज कहा जाता है जब यह बात कंफर्म हो जाए there is no organism in that ecosystem मतलब all the organisms have been died in that ecosystem जब यह confirm हो जाता है कि तमाम जानदार उस species के बढ़ चुके हैं तो उस species को उस ecosystem के लिए extinct species कहा जाता है विसार के तो पर डाइनासोर्स के अगर हम बात करें तो आज डाइनासोर्स मौजूद नहीं है मतलब उसका एक जानदार में मौजूद नहीं है हमें जो हमारे पास information आई है वो तो fossil record के जरीए से आई है तो फिर डाइनासोर्स को क्या सकते हैं कि वो extinct species है दूसरा है entangled species entangled species ऐसी species को कहा जाता है जिसका खत्रा हो कि आने वाले चंद सालों में ये species खतम हो जाएगी पतलब extinct हो जाएगी पतलब ऐसी species है that is at the risk of extinction जो के extinction के धाने पर पड़ी हो सकता है तस साल में पत्राइब हो जाए पचाह साल में पत्राइब हो जाए या सो साल में पत्राइब हो जाए ऐसी species को entangled species कहा जाता है जो हमारे पास examples है बहुत सारी है लाइब है टाइकर है शुक्रा है इसके लाव बहुत सी examples है जो कि species जो entangled हो रही है या हो जुकी है अब सवाल यह है जो species extinct हो रही है इसकी लेजर पॉसिस क्या है इसकी जो बड़ी बड़ी वजुभाद है वो क्या वजुभाद है इसकी जो पहली वज़ा है that is the habitat loss मतलर जहां पर जानदार का बसकन है जहां जानदार रहता है जहां जानदार के लिए environmental living or non-living components हैं वो हम क्या करते जा रहे हैं उसको फतम करते जा रहे हैं उसका habitat यह बड़ा से जानदार जो है या तो मल जाता है यह वहां से move कर जाता है हबिटेट प्लोस्ट दूसरा है इसका डेफॉरेस्टेशन डेफॉरेस्टेशन बतलब ज्ग्राइब हैं ज्ग्राइक को फद्वरतों काड़ रहे हैं ऽो स्पेशीस ज्ग्राइक में रहती हैं फिर वोस धुर्दों कर जाती हैं इसी तरह से तुर्कित इसकी तिसकी वज़ा है that is a over hunting मतलब ज्यादा शिकार तुर्कित शिकार का ज्यादा होना इसकी वज़ा से इसकी वज़ा से इसकी स्पीशीज एक्स्टिंट हो रही है और एंटेक्ट हो रही है इसके लावा है climate changes उस माहूल में तब्दिलियां आ रही ह इसकी वज़ा से भी जो है species उस माहूल को adopt नहीं कर पाती है वो जाना तो फिर वो जाना मर जाते हैं इसके लावा pollution बारिशन मतलब के आलूदगी आलूदी की वाज़ा से भी जो है species एक्स्टिंट हो रही है क्योंके endangered हो रही है और इसके लावा है last में वह है removal और introduction of species मतलब अगर किसी ecosystem में अगर कोई species आती है या कोई species निकलती है तो भी क्या होता है उस पूरे ecosystem पर उसके असराव मुरदब होते हैं यह कुछ reasons है कुछ causes है इसकी वाला से species है species extinct हो रही है या पिए species endangered हो रही है अब next है हम चलते है deep forestation जो कि हम यह भी कहा कि deforestation जो है यह species के extinct या एंडेंटर्ट होने की एक बड़ी बजा है अब deforestation कहते है इसको है इसका जो इसकी definition है cutting down of trees दरख्तों को काटना for the conversion of convert करने के लिए forest land into non forest land जंगलाती जमीन को गया जंगलाती जमीन में तक्दीर करने के लिए जो दरख्तों को काटा जाता है इस अमल को कहा जाता है deforestation यह deforestation है अब deforestation अभी हमने काई कि लेजर कॉसे species के extinct होने की इसकी causes क्या है इसकी वजुभाग क्या है कि species एक्सको क्यों की जाती है इसका पहला cause है for obtaining wood कि हम लकडे हासिल करना चाहते हैं for obtaining agricultural land हम जमीन हासिल करना चाहते हैं जहां पर हम जरात को अपनी जो है पैदावार को पढ़ा सके अबर्ट development हम deforestation के causes पढ़ रहे थे इसमें हमने पहला करना for obtaining wood मतलब लकडी हासिल करने के लिए हम लक्तों की कटाये करते हैं deforestation करते हैं अब सबार ये हैं कि हमें लक्ती क्यों चाहिए है उसकी वज़ा क्या है तो लक्ती हमें हमें चाहिए है इसके बहुत सारे हमारे पास प्रफजिस हैं हमें लक्ती चाहिए हैं फर्मिश्र को बनाने के लिए हमें लक्ती चाहिए हैं building houses houses को बनाने के लिए इसी तरह से हम लकड़ी को इस्तमाल करते हैं इसके जो कि पेपर बनाने के लिए जो कि वुड पल्प इस्तमाल होता है पेपर बनाने के लिए इसके लावा है लकड़ी को हम इस्तमाल करते हैं इसाल फ्यूल घरों में इस्तमाल करते हैं इस वजा से हम क्या करते हैं हम द्रफ् किरिटी फॉरिस्टेशन होती है ठाँ ह talented Szia Guy हुट और हम अपने इस जरूरिया के लिपटी की जरूरिया को कुरा करते हैं нихजल कि जरूरी के लिए हम क्या करते हैं लिपकषस की में लिए हम क्या करते हैं हम जो अबादी में इजाफा हो रहा है या पिर ये कहले महां बहां पसले हुगाते हैं इससे हमारी तुराग की जरूरिया पूरी होती है अगर इसका एक benefit तो है कि हम जो है जलाग में उसको इंवेस्ट कर देते हैं हम वहां पसले हुआ देते हैं वगर at the same time हम जो है इसका लुक्सान भी हमारे पास है हमें है तो हमके किसी भी मुलक की जो economy है उसके forest फेट इपैड कर रही होती है क्यूंकि अगर व्रस्ट जितने ज्यादा हो में उस मुलक की economy उतनी ही बेतर होती है उतनी ही अच्छी होती है तो फिर जब हम गरतों को बिलकुल ही काड़ देते हैं तो फिर क्या होता है जो हमारा लोंग टम जो बैनेफिट्स है वो फ़तन हो जाता है पर हम क्या करते हैं हम एकरी तर्चर करते हैं जो की एक शोर्ट टम बैनेफिट्स के तौरब हमे आसल होता है अँग इसके लावा अर्बंड डिवेलेपेट्म मतलब कि हम काडूनी बेना चाते हैं प्रेक्टरी बनाना जाते हैं जिसकी वर्या से हम क्या करते हैं घरतों को काड़ देते हैं जिसक और्वर्ड डिवड़ियूर्ट ज्रूरी को है उसकी मजा क्या है सिंग quand? अबादी बढ़ रहे है जब अबादी बढ़ेगी तो बादी के बढ़ने की वजह से नईकोद हो ने पर भी बनानी पड़ेगी और नए शहर में किभाने पड़ेंगे कि इसके असराद क्या होगी, कि जो डीफोरेस्टेशन हो गई है, ठीक है, अब इसका असराद क्या है, इसके इफेक्ट क्या है, इसके इफेक्ट में पहला इफेक्ट है, सॉयल पेलोईन हो जाती है, मतलब जमीन बंजर हो जाती है, बंजर होने का फत्रा दाता है, क्योंकि इ नहीं होते हैं तो फिर जो मिट्टी है अपनी जगा पे नहीं रहती हैवी रेंफॉल की वज़ा से जो मिट्टी है वो मिट्टी के अंदर जो न्यूट्रेंट्स होते हैं वो न्यूट्रेंट्स वो पानी के साथ ही बैह कर चले जाते हैं बैह जाते हैं जिसकी वज़ा से जमी मिट्ट स्की निकषक कम हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता जमीं जो है बंचब ओना या फिर इरिज्ट हो जाती है अब वही जुो मिट्टी जो है जो पानी के साथ बैंकर सरी गई है कहां जाएंगी कर जा पर वह पर दर्याऊं जाती है नहरों चाहिए democrats लित्रे पानी का का लवन रेज़ कर जाता है जिसकी वजह से फ्लड के चांस इसे बढ़ जाते हैं यह इसके लावा जो गद्यूटı बारिश हैं वह कम होती है दरत होंगे तो transpiration होगी, अब transpiration, transpiration कहते हैं loss of water vapors from the plant surface, पोदे जो हैं पानी की बख़राद फारिस करते रहते हैं, तो फिर जब पोदे नहीं होगे, तो फिर transpiration नहीं होगी, जिसकी वज़ा से हवा में नमी कम होगी, पानी कम होगा, जिसकी वज़ा से बातिल कम बनेगे, ज जिसकी वज़ा से बारिशें भी कम होती हैं, अब इसके लावर हैं कुछ के deforestation के कुछ disadvantage भी हैं, और वो क्या क्या हैं, बिसार के तोर पर, मैं कहता हूँ, जो forest है, इसकी बहुत सारी, इसकी अंभियत है, इसकी importance है, इसकी importance क्या है, कि एक्ट है, ये माहोल को खुबसूरती प्रोवाइड करती है, ब्यूटी देती है, इसकी वज़ा से ट्रेक्ट करते हैं, जब द्रकती नहीं होंगे, जंगलाथ ही नहीं होंगे, तो फिर क्या वगाद जो forest है, बोस्तरब जो है, अट्रेक्शन उनकी कम हो जाएगी, इसकी वज़ा से गुलब की economy में जो है, तोड कम करते हैं, हवा में बहुत सारे ऐसी पालु टेंट्स हैं, जोगे जिन जो को forest dim बाय एक्सेर करने हैं, इस तरह से हवा खुशकवार लगते हैं, हवा को खयर प्रोपरुत लगते हैं, जो कि इनसानों के लिए, और दुस्सरे जानभार के लिए बहुत ज़दा ज़रुरी होती है तो फिर डीफोरेस्टेशन की वाज़ा से ये मुच्सान भी सामने होता है अब है इसके लावा जो के फोरेस्ट है पाकिस्ता में के पिकली में फोरेस्ट है क्लोस कैनोपी फोरेस्ट ये फोरेस्ट हर साथ है एक एक परसेंट वन परसेंट के रफदार से ये आहिस्ता आहिस्ता ये कम होता जा रहा है, ये श्रिंक करता जा रहा है, ये हमारे डिफोरेस्टिशन के टॉपिक के लिहास के जो में में कॉइंट्स हैं, तो मैंने आपको बता दिये हैं, आपके उसको जो है मजीद इटियर से इसको पढ़ेंगे, जो बात समझ नहीं आती है, वो आप हमे उसे क्सक्रड़ कर सकते हैं, अब हम एक्स आ जा जाते हैं, वो है ओवर हлюंटिंग, हमने आपको अजने कहा था यह क्या है, क्यों क्विस्टन के एक्स्टिंट हूने ज़र भू होने है, जहादा करना, चाहे हो लेगल है, चाहे हो इल लेगल है, जैसे भी है शीकार का ज्यादा करने की बज़ा से गांदा होता में इस वाज़ा से या हन्टिंग पर जो है चाहे वह बाई है उस पर बैकन होना चाहिए अगर हम चांते है कि मौ तो conserve किया जा सके अगर यह भी हम सब जानते हैं कि अगर species को हम नहीं बजा सकते हैं तो उसका effect पूरे ecosystem पर होता है चाहे वो फोर्म से हो जाए चाहे वो 50 साल के बाद हो चाहे वो 100 साल के बाद उसका effect जरूर सामने आता है क्योंकि यह तमाम जानदार अपस में फूर लिंक के जरिये से अपस में interact करते हैं अब जो हैं दो कंजीमे हैं एक है IUCN International Union for the Conservation of Nature and National Resources IUCN और दूसरा है WWFP World Wildlife Fund पाकिस्तान यह दो organization हैं जोनोंने बहुत सारे steps जोने उपाए हैं जो के conserve करते हैं by diversity को बचाने के लिए काम करते हैं जो के conservation की steps हैं यह काफे सारे steps हैं को आप detail से पढ़ लेंगे discuss कर लेंगे सिर्फ इसके informative जो एक मालूमात है वो आप देख लेंगे फिर भी कोई बास समझ नहीं आती है तो हम से आप contact कर लेंगे अब last नहीं आते हैं endangered species इन पाकिस्तान की पाकिस्तान में endangered species कौन कौन से हैं पाकिस्तान में जो endangered species हैं वो तीन endangered species ज्यांपर दे गई हैं एक हैं इंडेस डॉल्फन और दूसरा है मॉर्पो पोलोशी तीसरा है हुबारा बस्टर्ड अब जो इंडेस डॉल्फन है according to WWFP मतलब World Wildlife Fund पाकिस्तान के मताबिक इंडेस डॉल्फन के अब जो है almost 600 animals ही मौजूद हैं तो कि इंडेस डीवर में मौजूद हैं अब इनकी आबादी में जो हैं बहुत तेजी से कमी आ रही है उस कमी की वज़ा क्या है उसके की वज़ा है water pollution मतलब पानी की यालूटी है destruction of habitat rates है वही बाते हैं कि habitat loss हो रहा है तो यह जो है इसकी वज़ा है तो इन जिसकी वज़ा से इनकी तादरात कम हो रही है उन पर बैन होना चाहिए ताकि हम इन species को बचा सकें ताकि हम इन species के बारे में कुछ नकुछ कर सकें उसके बाद पिर आजाते है वार्को बोलोशीट यह यह पाकिस्तान में पाई जाते हैं पाकिस्तान में खंच्रा नेशनल पार्क और इसकी ग्रीवी अलागों में यह species पाई जाती हैं और यह जो species हैं इनकी तादाद पे भी बहुत तेसी से कमी आ रही हैं और इनकी तादाद में कमी आ रही हैं तो इस तादाद को फिर मेंटेर करने के लिए इनकी तादाद को बठाने के लिए इनको गंजर्व करने के लिए जो है तो कि WWF पें में कुछ इक्दामाद किये है जिसके जरीए से हम इनको बताने की कोशिश कर रही है और लास में है गुबारा बस्टर्ड गुबारा बस्टर्ड जो है ये फ्रीता है जो पाकिस्तान में आता है विंटर सीजन में सर्दियों के मौसम में पाकिस्तान में आता है और नहां से आता है सोवियेट टेरिटरी से पाकिस्तान जाता और तहरता कहांपर है, चोलिस्तान एंट थर्ड डेजर्ट में ये वांबर ठहरता है, अब इनकी दाद पर जो कमी आरी है, उसकी बजा क्या है? उसकी बजा जो है, वो हंटिंग है, उसका शिकार है, तो फेर इसे संहां से इसकी दाद भी कम्वों हो रही है मिस्की ढूरा के अठीर को इसको बंचाने के लिए पाकिसान पीं old самых आइसों को बचाने के लिए आपकिसान तक इन ताकि आई अधिन स्पीशिज स्कोब आजै करे लिए